नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ObjectiveCenter पर। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि जो स्मिथी शॉप में जो टूल प्रयोग किया जाता है वह किस मटेरियल का बना होता है और उसका प्रयोग कहां पर किया जाता है और किस लिए किया जाता है, इन सब के बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ लेते हैं टोंग के बारे में। तो जो टोंग होता है ये हमारा माइल्ड स्टील का बना होता है और यह गर्म धातुओं को पकड़ने के लिए और उसे उलट फेर करने के लिए, यानी कि वर्क पीस जो रहता है वहाँ पे जिस पर काम किया जाता है वह गर्म अगर है तो उसे उलटने पलटने के लिए भी हम लोग टांग का प्रयोग करते हैं। तो गर्म धातुओं को पकड़ने और उन्हें उलट पलट करने के लिए हम लोग टांग का प्रयोग करते हैं और यह माइल्ड स्टील का बनाया जाता है। दूसरा आता है हमारा स्वेज ब्लॉक। तो जो स्वेज ब्लॉक होता है यह हमारा कास्ट आयरन का बना होता है और यह गर्म धातुओं को इस पर रखकर विभिन्न प्रकार की आकृति बनाने में हम लोग स्वेज ब्लॉक का प्रयोग करते हैं। या वांछित आकृति यानी कि अपनी इच्छा अनुसार जो आकृति बनाना हो उसके लिए गर्म धातुओं को इस पर रखकर काम किया जाता है स्वेज ब्लॉक पर। तो यह स्वेज ब्लॉक जो होता है यह हमारा कास्ट आयरन का बना होता है। तीसरा हमारा फ्लैटर्स। तो जो फ्लैटर्स होता है यह हमारा टूल स्टील का बना होता है और यह धातु जाप की सतह को ऊपर से फिनिश करने के लिए फ्लैटर्स का प्रयोग किया जाता है। चौथा है हमारा फुलर्स। तो जो फुलर होता है तो यह हमारा टूल स्टील का बना होता है और जो फुलर होता है यह लंबाई को बढ़ाने के लिए, जो सेक्शन होता है उसको कम करने के लिए तथा बीच में खांचे डालने के लिए हम लोग फुलर का प्रयोग करते हैं। तो फुलर का मटेरियल जो हो गया वह टूल स्टील हो गया और ये इसका लंबाई बढ़ाने के लिए या सेक्शन को कम करने के लिए तथा बीच में खांचे डालने के लिए हम लोग फुलर का प्रयोग करते हैं। और पांचवा है कि एनविल। तो जो एनविल होता है यह हमारा माइल्ड स्टील का बना होता है और इसके द्वारा विभिन्न प्रकार की ऑपरेशन की जाती है एनविल पर। तो एनविल पर विभिन्न प्रकार की ऑपरेशन की जाती है। छठा है सोवेल। तो जो सोवेल होता है यह स्टील और लकड़ी का बना होता है। तो इसका प्रयोग भट्टी में कोयला डालने के लिए किया जाता है सोवेल का प्रयोग। नेक्स्ट आता है हमारा रैक। तो जो रैक होता है यह हमारा माइल्ड स्टील का बना होता है और यह क्या होता है कि ट्वीकर पर नया कोयला रखने में हम लोग रैक का प्रयोग करते हैं। आठवां है कि पोकर। तो जो पोकर होता है हमारा माइल्ड स्टील का बना होता है और यह भट्टी में चिपके हुए कोयलों को अलग करने के लिए पोकर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा एप्रन। तो एप्रन जो होता है यह लेदर का होता है और इसे पहनकर वर्कशॉप में काम किया जाता है। नेक्स्ट हमारा स्टेक। तो जो स्टेक होता है हमारा कास्ट आयरन का बना होता है और यह सीट मेटल में जॉब को सहारा देने के लिए स्टेक का प्रयोग किया जाता है। तो यह हमारा स्मिथी शॉप में जो टूल यूज किए जाते हैं और वह किस मटेरियल के होते हैं और उनका क्या यूज होता है, इन सब के बारे में हम लोग देख लिए। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक बार लाइक कर दें वीडियो को और जो भी लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.